Audio Jungle.
Subscribe करें B news को और बेल आइकन दबाएं।
Kushinagar international airport के नवनिर्मित रनवे से शुक्रवार को परीक्षण उड़ान सफल रही। एक संपर्क टीम ने विमान लैंड और टेक ऑफ कर रनवे की स्थिति जांची और रनवे को बोइंग और एयरबस की उड़ानों के उपयुक्त माना। टीम का नेतृत्व कर रहे उप एयर कार्गो विभाग के जनरल सेक्रेटरी CA Pankaj Jha की अगुवाई में कार्गो विशेषज्ञों ने इस एयरपोर्ट से कार्गो सर्विस की संभावना तलाशी। परीक्षण उड़ान के लिए kushinagar के सांसद राजेश पांडेय एवं केंद्र व प्रदेश सरकार के अधिकारियों के मध्य गुरुवार को पूरे दिन बातचीत हुई। देर रात कवायद फाइनल होते ही जिला प्रशासन सक्रिय हो उठा। डीएम आंद्रा वामसी ने अपनी देखरेख में सुरक्षा व्यवस्था मुकम्मल कराई। एयरपोर्ट पर थाना अध्यक्ष विनय कुमार पाठक के नेतृत्व में सुरक्षा के व्यापक इंतजाम किए गए थे। सुबह 11 बजे डीएम ने लैंड किए कगेयर के विमान से उतरे एक संपर्क टीम के अधिकारियों का स्वागत किया। औपचारिक स्वागत के बाद टीम एप्रन की ओर रवाना हुई। वहां एक संपर्क टीम, जिलाधिकारी और राइट्स इंडिया के अधिकारियों की संयुक्त बैठक हुई। बैठक में नियमित उड़ान शुरू करने के पूर्व सभी शेष कार्यों को पूरा कर लेने पर चर्चा हुई। सरकार की योजना 3 माह बाद नियमित उड़ान शुरू करने की है। बीते दिनों लखनऊ में हुए यूपी इन्वेस्टर्स समिट में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने kushinagar और जेवर एयरपोर्ट को प्रमोट किया था, जिसके बाद से एयरपोर्ट से जुड़े सभी विभाग सक्रिय हो उठे हैं। परीक्षण उड़ान को इसी कवायद का हिस्सा माना जा रहा है। बैठक के बाद डीएम ने पत्रकारों से बातचीत में बताया कि इस एयरपोर्ट से घरेलू और विदेशी उड़ान शुरू करने के साथ व्यावसायिक उड़ान भी करने की योजना है। उड़ान पूर्व सभी अवशेष कार्यों को पूरा करने के लिए कदम उठाए जा रहे हैं। इस अवसर पर ADM Krishnalal Tiwari, SDM SP Shukla, runway निर्माण कंपनी के अभियंता सूरज श्रीवास्तव, लेखपाल ब्रजेश मणि त्रिपाठी आदि उपस्थित रहे।